स्कूल लाइफ अब इस वर्ड को सुनते ही आपके दिमाँ के जो पहली इमेज बनी वो किस क्लास की थी जारा सोचिएगा शायद वो आपको सबसे स्पेशल क्लास हो या फिर सबसे वर्स्ट स्कूल लाइफ एक ऐसी लाइफ है जिसको इनसान दुबारा जोई तो करना चाहता है लेगि अगर उसे वापिस भेजा जाए तो क्या वो जाना चाहेगा लेकिनो गेम नहीं पेजा याद मोनी याद मोनी वो जाएफ है याद मोनी इतने भी दिन मैंने केंदरे विद्दा लेके इस स्कूल में बीसेफ कैम चावला में बिताए हैं वो काफी प्रीजिस थे मेरे लिए इसलिए क्योंकि ना के सिर्फ हमने आफलाइन क्लासेश देखी बलकि हमने आफलाइन क्लासेश का भी लुद्फ आखरी आते आते उठाई लिया स्कूल लाइफ की हार एक चीज खूबसूरत होती है या फिर केलो बहुत जादा ही खूबसूरत होती है लाइक सुबह सुबह उठके तयार होना स्कूल तक पहुचना अकेले या फिर किसी एक अपने पार्टनर के साथ स्कूल में वो छे घंटे बिताना जिनमें की पढ़ना, खेलना, खूदना, वापस घर आना स्कूल के दिये हुए कभी कभार प्रोजेक्ट, असाइमेंस इन सब को करना मैं असेम्बली को कैसे भूल सकता हूँ इसमें की बहुत सारे बच्चे सिर्फ इसलिए बेहोश हो जाते हैं ताकि उनके क्लास में जाकर बिठा दिया जाए तो बच्चों, इसी के साथ हम अपना असेम्बली की बच्चों अगर तुम लोग भी मेरी तरफ महिनत बेरोगे तो तुम्हें काम्यादी की सीड़ी से कोई नहीं गिरा सकता अगर कोई मुझ से ये पूछे कि केंद्रे विदाले के सबसे खास बात क्या है तो मुझे केंद्रे विदाले के सबसे खास बात ये लगी कि यहाँ पर डाइवोसिटी बहुत जादा है diversity means कि देश के हर एक कोने से बच्चे आपको यहाँ पे हर एक स्कूल में approximately मिली जाते हैं तो इस चीज़ का फाइदा ये है कि आप different different cultures को एक room में बैठे enjoy कर सकते हैं कि वहाँ के foods क्या है, community lunch के थ्रूँ खा सकते हैं वहाँ के rituals क्या क्या है, आप उनको करते रेख सकते हैं ये कभी कोई सोच के नहीं आता कि मेरे साथ class में बोरे दिन रहेगा कौन बट with time धिरे धिरे करके आपको एक दो दोस्तों ऐसे मिली आते हैं जो दिन भर आपके साथ घुमें और साथ ही साथ जिनके साथ आपकी bonding एक अलगी लेवल पे रहती है अरे बाइस मोर दिदी एक बर, एक बर कैमरा में निचन के साथ अभी जो आपने करा स्कूल वलोग ऑफ ऑफ जो आपके सफेली लेके कुर के डिलेक Czech narrative लाइ कि लाई हे निचीड मार भारत में निच के आबी जो गुए एदर हो जाए। बहुत से अंगिनत यादे हैं हमारे स्कूल की पर यही वो यादे हैं जिनको इंसान जिन्दगी भर याद रखता है और वो कहते हैं ना कुछ यादे कभी भुलाई नहीं जा सकती इसलिए जिन्दगी में जैसे भी हो जहां भी हो खुश रहो, मस्त रहो नए-ने दोस्त बनाते रहो और अपने आज को इतने अच्छे से जीओ कि आपका आने वाला कल भी अपने आपको खुश नसीब समझे कि वो आपका आज बनने जा रहा है